Hello students, welcome to channel Maths Mint by kamlesh। आज मैं सॉल्व करूंगा Class 10 के लिए Maths exercise 13.4 question number 5 Ncert book से। चैप्टर है surface area and volume. I hope you will please like and subscribe this channel. Thanks. Question है a metallic right circular cone of 20 centimetre high. तो एक ये मेटेलिक ये कोन है, इसका हाइट कितना है दिया हुआ क्वेश्चन में, ये हाइट है 20 सेंटीमीटर। ठीक है, क्वेश्चन में यही दिया हुआ है। ये मेटेलिक एक कोन है, ये metallic right circular cone 20 centimetre high, 20 centimetre high इसको बना दिया। Whose vertical angle is 60 degree, इसका एंगल कितना है वर्टिकल, ये 60 डिग्री है, right. Is cut into two parts at the middle of its height by a parallel to its base. इसका ये बेस है, इसी के पैरेलल से हाफ पर, मीन्स ये 20 सेंटीमीटर इसका कंप्लीट हाइट है, तो 10 सेंटीमीटर हाइट पर 10 सेंटीमीटर नीचे हो गया और 10 सेंटीमीटर ऊपर हो गया, तो ये हाइट हो गया इसका यहाँ से यहाँ तक 10 सेंटीमीटर। ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक हाइट हो गया ये कितना, 10 सेंटीमीटर, मिडिल से कट कर दिया। जो पैरेलल है माने तिरछा नहीं करना है, एकदम पैरेलल करना है, जिससे कि इसका डायमीटर, बेस का डायमीटर और ये कटे हुए पोर्शन का डायमीटर दोनों पैरेलल हो जाए। इस तरह से काटा गया है। Middle of its height by a parallel to its base if the frustum so obtained. इससे क्या हो गया, एक ये फ्रस्टम बन गया यहाँ से यहाँ तक, obtained be drawn into a wire, और जो फ्रस्टम बना उससे हम वायर ड्रॉ कर लिए, मीन्स मेल्ट करके उसको इससे ड्रॉ कर लिए, क्या वायर माने वायर बना लिए, जिस वायर का डायमीटर वन बाई सिक्सटीन सेंटीमीटर है। Find the length of the wire, तो ऐसा जो डायमीटर का वायर बनेगा इस फ्रस्टम से, उसका लेंथ कितना होगा ये हमको फाइंड करना है। क्वेश्चन में सब कुछ ठीक है, सिर्फ इसमें देखना है क्या रेडियस ऑफ फ्रस्टम ना अपर पार्ट का दिया हुआ है ना लोअर पार्ट का दिया हुआ है, इसलिए सबसे पहले इसको निकालना होगा। ठीक है, अब इसमें लिखते हैं ये let A B C is a मेटेलिक कोन, ये ए बी सी एक मेटेलिक कोन है ऑफ हाइट 20 सेंटीमीटर, जिसका हाइट 20 सेंटीमीटर है, एंड इट्स वर्टिकल, जो क्वेश्चन में दिया हुआ है, वर्टिकल एंगल, एंगल क्या हो जाएगा, B A C, B A C is equal to 60 degree, ठीक है। अब इस वर्टिकल एंगल से अगर परपेंडिकुलर टू इसके बेस पर हम लाइन खींच देते हैं तो ये एंगल कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 30 डिग्री। कोन का जो वर्टिकल एंगल है उससे अगर परपेंडिकुलर उसके बेस पर डालते हैं, मीन्स डायमीटर पर डालेंगे, तो ये बाइसेक्ट हो जाएगा, ये 30 डिग्री हो गया, ठीक है। At the middle of its height a plane with diameter DE, है ना, at the middle of height एक प्लेन खींच दिया, इसका नाम डाल दिया DE, ठीक है, जो इस लाइन को ओ पर कट करता है और इस लाइन को टच करता है P पर, ठीक है। ये डायग्राम हो गया। At middle, at the middle of its height a plane with diameter DE is cut parallel to diameter BC of its base, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है। अब है दस, दस a frustum, a frustum of cone is formed, that is, उससे एक फ्रस्टम ऑफ कोन फॉर्म कर गया, that is D B C E, D B C E एक ये फ्रस्टम बन गया। अब नाउ, अब इसमें रेडियस निकालना है सबसे जरूरी दोनों का, तो इसका रेडियस में क्या करेंगे, ट्रिग्नोमेट्रिकल फार्मूला को अप्लाई करेंगे। देखते हैं इसको जो है टॉप ऑफ दी फ्रस्टम का जो ये आर है इसको हम आर टू मान लेते हैं, ये आर टू हो गया और ये हो गया आर वन, ठीक है। ये रेडियस हो गया, ये हाफ हो गया, ये रेडियस आर वन हो गया नीचे वाला जो लार्जर रेडियस है, और जो शॉर्टर रेडियस है उसको आर टू मान लिया यहाँ, ठीक है। अब लिखेंगे now इन ट्रायंगल, अभी एक ट्रायंगल बन गया, कौन सा ट्रायंगल बन गया, A O E, triangle A O E. इसमें क्या देखते हैं, O E by O A, O E और बाई ओ ए, ये इस 30 डिग्री एंगल के लिए सामने वाला अपोजिट साइड हो गया, ये परपेंडिकुलर हो गया, और ये क्या हो गया, adjacent side of angle A O क्या हो गया, बेस हो गया, तो ये हो जाएगा पी बाई बी, जिसका ये पी कितना है, ये आर टू मान लिया है इसको, और ये बी कितना होगा, जितना इसका हाइट है 10 सेंटीमीटर है, तो इसको हाइट माने हैं, इसको मान लेते हैं एच वन, ये हो गया, ये हो गया एच टू, इसको मान लिया, और ये H one plus H two हो गया। क्यों? क्योंकि ये दोनों का सम है, इसलिए 20 सेंटीमीटर हो गया H one plus H two, ठीक है। ये 10 सेंटीमीटर है एच वन, एच टू भी 10 सेंटीमीटर है क्योंकि मिडिल से कटा हुआ है। इस दोनों का height H one plus H two twenty centimetre है, जो पूरा इसका हाइट है, ठीक है। तो यहाँ are to कितना है मेरा, ये निकालना है, एच बाई एच कर देंगे, ये कितना हो जाएगा पी बाई बी, तो ये हो गया tan thirty degree, thirty degree है ये, तो 30 डिग्री हो गया। अब टेन थर्टी डिग्री कितना होता है, टेन थर्टी डिग्री हो जाता है वन बाई रूट थ्री, ठीक है। तो अब इसमें डाल देंगे are to, ये है R two by H is equal to, H के जगह पर डाल देते हैं, ये कितना 10 है तो इसको 10 डाल देते हैं यहाँ, R two by H is means ten is equal to one by root three, ठीक है। तो अब इससे क्या हो जाएगा, root three R two is equal to ten into one, ये हो गया क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, इसलिए are to क्या हो गया मेरा टेन बाई रूट थ्री, ये मेरा निकल गया, ये इतना सेंटीमीटर निकल गया, ये are to निकल गया। ऐसे ही सिमिलरली आर वन भी निकालेंगे, तो लिख देंगे सिमिलरली इन ट्रायंगल, अब इसमें कौन सा ट्रायंगल हो गया, तो ए पी सी, ये लार्जर ट्रायंगल जो है पूरे लंबे शेप में, A P C in triangle A P C, इसमें क्या हो जाएगा, पी सी हो जाएगा बेस, तो पी सी, और ये क्या हो जाएगा सॉरी पी सी हो जाएगा परपेंडिकुलर थर्टी डिग्री के रेस्पेक्ट में और बेस हो जाएगा ए पी। तो पी सी हो गया थर्टी डिग्री है, उसका अपोजिट साइड है, इसलिए परपेंडिकुलर हो जाएगा। ये हो गया पी, ये हो गया बी, ये भी हो जाएगा टेन थर्टी डिग्री। और पी बी क्या है, <coughs> तो पी के जगह पर क्या है आर वन, बी के जगह पर क्या है ये ए पी है ना। ए पी कितना है ये H one plus H two, ये पूरा लंबाई H one plus H two, ठीक है। पी के जगह पर हो गया थर्टी डिग्री के अपोजिट साइड वाला है वो परपेंडिकुलर होगा पी सी, जिसको हम आर वन मान लिए हैं, और जो ये ए पी है वो कितना है H one plus H two का ऐड किया हुआ है, तो H one plus H two ये डाल देंगे आर वन, और एच वन एच टू कितना है ट्वेंटी, ट्वेंटी सेंटीमीटर है। अब ये है कितना tan thirty degree, tan thirty degree one by root three होता है, तो इसे डाल देंगे R one by twenty is equal to one by root three. इससे क्या हो जाएगा root three R one is equal to twenty into one cross multiplication से, इसलिए आर वन कितना हो गया twenty by root three, twenty by root three centimetre. ये दूसरा निकल गया। अब दोनों का सो रेडियस निकल गया फ्रस्टम का, लार्जर सर्कुलर एरिया का और स्मॉलर सर्कुलर एरिया का निकल गया, ठीक है। अब निकाल देंगे, अब लिखेंगे volume of frustum, volume of frustum कौन सा है D B C E, D B C E. ये फ्रस्टम का volume क्या होता है, ये होता है वन बाई थ्री पाई, है ना। तो इसका एच टू, इसका हाइट क्या लेंगे, एच टू हाइट लेंगे इसमें, क्योंकि फ्रस्टम का हाइट, फ्रस्टम का हाइट यही है, तो ये एच टू हाइट लेंगे, इसलिए एच टू डाल देंगे। One by three pi H होता है, तो एच टू डाल दिया यहाँ एच टू, और इंटू क्या होता है R one square plus R two square plus R one into R two, यही फार्मूला होता है इसका। अब इसमें क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे, इस सब का वैल्यू डाल देंगे, तो यहाँ लिख देंगे वन बाई थ्री पाई डाल दिया, एच टू कितना है मेरा टेन है, तो यहाँ डाल दिया टेन, एच टू मेरा टेन है तो इसको टेन डाल दिया, और इक्वल टू कितना इंटू कितना हो जाएगा R one square, R one square कितना निकालें ट्वेंटी बाई रूट थ्री, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी बाई रूट थ्री का स्क्वायर हो गया, प्लस आर टू कितना है, आर टू है मेरा टेन बाई रूट थ्री, तो टेन बाई रूट थ्री का स्क्वायर कर दिया, प्लस आर वन है twenty by root three into ten by root three, ये हो गया। अब इसको कर देंगे, ये one by three into pi into ten, ये हो गया root three pi into ten, और ये कितना हो गया, ट्वेंटी का स्क्वायर हो जाएगा फोर हंड्रेड, रूट थ्री से थ्री हो गया, स्क्वायर हट गया, ये हो गया टेन का स्क्वायर हो गया हंड्रेड, स्क्वायर से रूट थ्री का रूट हट गया तो ये थ्री, और ये two hundred, root three into root three कितना हो जाएगा, थ्री हो गया, यही इसका हो गया। अब इससे क्या हो जाएगा, ten by three pi, ten into one ten हो गया, थ्री नीचे में है, पाई है ही, और ये हो गया कितना, four hundred, one hundred and two hundred, seven hundred हो गया। ये सेवन हंड्रेड बाई हो गया कितना, थ्री ही हो जाएगा, सबका एक ही ये है डिनोमिनेटर है, तो सेवन हंड्रेड बाई थ्री हो गया। अब ये हो गया इक्वल टू कितना हो जाएगा, ten by three into pi into seven hundred by three, तो ये कितना हो गया सेवन थाउजेंड पाई बाई नाइन, ये हो गया volume हो गया, ये सेंटीमीटर क्यूब हो गया, ये फ्रस्टम का volume निकल गया। ठीक है, अब क्या करेंगे, volume ऑफ फ्रस्टम निकल गया seven thousand pi by nine into pi. अब क्या लिख देंगे, अब वायर पर आते हैं, लिख देंगे for the wire to be drawn, जो वायर खींचना है उसके लिए क्या हो जाएगा, डायमीटर क्या दिया हुआ है, diameter equal to one by sixteen centimetre है, ये गिवन है। Let length of wire is equal to L, इसको एल मान लिए लेंथ ऑफ वायर को। तो अब क्या होता है, volume ऑफ क्या होगा, एल हो गया। तो अब लिख देंगे volume ऑफ वायर निकाल देते हैं पहले, volume ऑफ वायर कितना हो जाएगा, ये होता है पाई R square into L, यहाँ डायमीटर वन बाई सिक्सटीन है तो आर कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर है तो क्या हो जाएगा into one by sixteen by two divide कर देंगे, रेडियस हो गया one by sixteen into two, ये हो गया। एल हमको फाइंड करना है, ठीक है। अब ये कितना हो जाएगा, पाई इंटू कितना हो जाएगा one by thirty two into one by thirty two into L, ठीक है। इतना ये निकल गया वायर का volume होगा। अब क्या लिखेंगे इसमें, लिखेंगे क्योंकि फ्रस्टम को ही मेल्ट करके वायर बनाया हुआ है, इसलिए फ्रस्टम का जो भी volume होगा वही वायर का भी volume होगा। ये हो गया सेंटीमीटर क्यूब। अब लिख देंगे as volume of frustum is equal to volume of wire same होगा, तो इसको दोनों को बराबर कर देंगे। volume क्या निकाले हैं इसका, फ्रस्टम का ये निकाल चुके हैं seven thousand by nine pi, तो seven thousand by nine pi equal to इधर क्या है pi into one by thirty two into one by thirty two into L, ठीक है। तो अब इसलिए पाई इधर भी कैंसिल कर देंगे, इधर भी कैंसिल कर देंगे, तो इससे अब क्या हो जाएगा, L is equal to L निकालने के लिए इससे इसमें मल्टीप्लाई है तो इधर डिवाइड हो जाएगा, is equal to seven thousand by nine, और ये हो जाएगा रेसिप्रोकल हो जाएगा, डिवाइड के जगह पर मल्टीप्लाई होगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा, तो thirty two into thirty two ये हो गया इंटू निकल गया, ये सेंटीमीटर हो जाएगा। एल कितना हो जाएगा, इतना सेंटीमीटर, ठीक है। अब इसको करते हैं मल्टीप्लाई, तो थर्टी टू को सेवन से करेंगे, zero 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 seven two जा फोर्टीन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और वन ट्वेंटी टू, इसको थर्टी टू से फिर करेंगे बाई नाइन करेंगे, ये हो जाएगा seven one six eight zero zero zero, तीन जीरो डाल दिया, थर्टी टू फोर जा सिक्सटी एट होगा, थर्टी वन ट्वेंटी एट होगा, thirty four in thirty two into thirty two sixty four, और फिर उसका डबल करेंगे वन हंड्रेड ट्वेंटी एट, ये हो गया, ट्वेल्व बच गया, थर्टीन टू जा सिक्सटी फोर और एट ये हो गया, फिर टू करेंगे, फिर उसमें सिक्स डाल देंगे, ये हो गया सेवन वन सिक्स एट बाई ये हो जाएगा नाइन, ठीक है। थर्टी टू फोर जा one hundred twenty eight, eight डाल दिया, ट्वेल्व बचा, thirty two into two sixty four और ट्वेल्व हो गया seventy eight, seventy six, six डाल दिया, सेवन बचा, थर्टी टू को फोर टू से किया, सिक्सटी फोर और सेवन सेवेंटी वन, ये हो गया, इतना सेंटीमीटर हो गया, ठीक है। अब इसको करने के लिए क्या करेंगे, इतना तो हो गया सेंटीमीटर, ये सेंटीमीटर है तो बहुत लंबा हो गया तो इसको थोड़ा मीटर में चेंज कर देते हैं, तो ये हो जाएगा seven one six eight zero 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 nine into hundred, ठीक है। ये हन जीरो, ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो कट कर दिया। अब इसको डिवाइड कर देंगे, seven one seven one six eight zero बच गया था एक, ये नाइन इजकल टू कितना हो जाएगा, सेवेंटी वन में नाइन से लगाएंगे तो सेवन टाइम लगेगा, सिक्सटी थ्री हो गया, बचा seven, seven sixty three eight बचा, एट पर सिक्स कितना हो गया एट्टी सिक्स, तो ये लग गया नाइन टाइम हो गया एट्टी वन, बचा कितना फाइव, ये फिफ्टी एट हो गया, फिफ्टी एट में लगाएंगे नाइन से सिक्स से लग गया तो ये हो गया फिफ्टी फोर, फोर बचा, फोर पर जीरो डालेंगे तो ये कितना हो जाएगा फोर्टी नाइन, फोर जा फोर्टी हो गया। अब उसमें जीरो डालेंगे डिसमल होगा, फिर फोर्टी होगा, तो ये चार चार ही होता जाएगा, तो यही इतना मीटर इसका आंसर हो गया, राइट। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें। Thanks. क्वेश्चन थोड़ा लंबा है लेकिन फिर भी बहुत ठीक ही है, ये बराबर पूछता है, इम्पोर्टेंट।